जाएंगी कि यह जो बॉक्स है वो नीचे सही लिया गया है यह हमको मिली जाएगा अध्याय नंबर साथ जड क्रिया का अंतिम परिणाम चैतन्य चैतन्य का अंतिम यास अर्था ज्यागरिती ज्यानानुगुटी ही है इस परिणाम ही जड प्रकृति में उत्पत्ति स्थिती एवं प्रले के रूप में परिलक्षित है यह जो परिणाम है जड प्रकृति में जो परिणाम है यही स्थिती प्रले उत्पत्ति के रूप में स्पष्ट है यह जो परिवर्तन या परिणाम हो रहा है जड़ प्रकृति में हो रहा है यह इसको करा नहीं रहा है यह एक important point है कि दर्शनों में हम देखते हैं कि वहां पर स्थिती और प्रलय और रिकी बात है उस वह करक्ता तो जो है ढह्chutz कर वा रहा है ज्याव इसवारत है कि चैतने के कि पूर यह चैतनी कीλε रहे हैं यह इश्वर कें कारण यह थीनुही शवी पॉसिफिरी फैप नहीं है परिणाम जो जड़ प्रकृति में जो परिणाम हो रहा है वो उसी में हो रहा है there is no external cause चैतन्य प्रकृति में विचार गुनात्मक परिवर्तन एवं परिमार्जन दिश्टवेर तो केवल परिवर्तन तो मात्रात्मक परिवर्तन से गुनात्मक परिवर्तन हमको जड़ प्रकृति में दिखता है और गुनात्मक परिवर्तन मात्र बिना मात्रात्मक परिवर्तन का हमको चैतन्य प्रकृति में दिखता है यही आगे जाके किसी स्टेज के बाद इसको परिम इसलिए सम्यक विवेचना के उपरांथ अनन्त सितियों में रॉआ और धर्म के आधार पर वैविजिता की सिति पश्ट है तो ये भी बहुत क्लियर है कि प्रत्य जो उत्पत्ति होती है जैसे मान दीजे एक पेड उग गया तो या पेड उग गया उसके पहले उसकी सिति भिंती तो हम पूछेंगे कि पेड था कहा तो पेड बनने की जो मूल जो कोड है जो उसका भुरून है वो फिर हमको बीच के र पेड खलीद हरता है इसलिए सम्यक उम्यक विवेचना का मरतर्प सही विवेचना अधिमूल्ये निरमूल्ये और अउन्गूल्ये दांल मुक्त विवेचना के उपरान अनंत स्थितियों में इतने भी स्थितियां इस अनंत धर्मांडों में हैं में रूप गुन्ट वे धर्म के आधार पर वेविद्यता की स्थिति सपष्ठ है तो यह कह रहे ही कि यह स्थिति लाए और उत्पत्ती में रूप गुन्ट वेशना दिकार जख़ान अवस्था में सिद्ध हुआ है और इश्वर में भी नहीं है, इश्वर नामक वस्तु या उस वस्तविक्ता में नहीं है, विवेचना स्थिती सत्य वस्तुगत सत्य के रूप में है, तो किस वस्तु को विवेचना कहा रहे हैं, विवेक पूर्वक जो विश्लेशन होता है, विवेक का मतलब है कि सत्या सत्य नित्य संत्य क्या समझ समझ में आता है यह समझ में समझ में आता है यह सुन 지уже jagts है कि केवल विवेक की विवेक ऐसा है यह मुझे में उसका स्विटार हुआ हो उसके साथ फिर हमारा विश्लेशन है तो विवेक प्रकार से अंतरगत कोई विशलेशन होता है, तो यहाँ पर यथार्थ मान्यता है, यथार्थ दर्शन के साथ जो विवेशना होता है, विशलेशन होता है, उसका नाम है विवेशना, तो उसमें फिर ये जो भी स्थितिया है, रूप गून सभाव धर्म को ही लेकर फिर हम वस्तुगत स तता झिवन सवाजर्म का होना एक और वस्तु सितिस State का मतलब है शर्था में सिऩतियक प्रक्तुम सब्सक् सत्य का मतलब तटै उसका आविभाज्य होने के अर्थ में और वस्तु सितिस State का मतलब देश दिशा और काल को सामेक तत्थे के रूप में हम इसको हैचानते हैं फिर कहते हैं विवगून सबाओ और धर्म मेंसे के लिए ही है और किसी वस्तू का विवेच ना फिर होने सकता ये भी एक बड़ा ये है क्यूंकि परमपरागत विधाओं में विवेकोद है पुस्तक मैंने बहुत पहले पढ़ी थी दस बारा वर्ष पहले विवेक चुडामनी बोलके कि हम सत्या सत्य में भेद कैसे कर पाएं मुझे लगता है कि इस अनुभर दर्शन में जो लिखा है और विवेक चुडामनी पुस्तक में जो इन्नता है सही क्या है गलत क्या है वो तो हर सादक हर अनुभर करता तै करेगा इसमें भेद है ये तो हमको काफी पस्ट रूप में दिखता है कई जगा भाषा तर्क और किनी चीजों में समानता भी दिखती है कई जगा भेद भी दिखता है कई जगा बिलकुल ही भी लिपरीत statement भी दिखते हैं कि दूरी हमको इन चार-पांस लाइन से हमको समझ में आता है तो भीवेचनादिकार यहां पर रूप-गून-शवब धर्म के अंतरगती है यह आम को इस रूप से समझ में आता है पुत्पत्ति हम रूप-गून-शवब धर्म क्या है इसके डी तो जो भी उत्पत्ति स्थिति और जो भी गिंति करते हैं यह केवल जगत तक ही सीमित है और इसका जो अंतिम परिणाम है वो क्या है वो परिवर्तन के रूप में है तो यह मरणशील है कि सर्थ में कहा है उसका स्वरूप में परिवर्तन हो जाना तो इसका अस्तित्व धर्म हम रहते हुए उसमें रूप परिवर्ट की कनेक्शन सक्सेस्ट हो लाद में ते लिए हम उताहां पर थे विवेख यहां ठीक है पाठक जी पूर्णिमा बाचपय दीदी नाटा जी फालगोनी दीदी सीमा यादर जी आप सभी ओंके कुछ भी एभी एक भी वो नहीं आया कमेंट यहां बंद हो जाता तो कमेंट भी गोल गोल गूंग जाता है कुछ कर नहीं सकते ठीक है अगे बढ़ते हैं हमारे पास है यह तो बता रहा हो गया टाइम है रोक ही लेते हैं यह इसको हम रोक लेते हैं कल कि अनुभव के बारे में मेरा अनुमान मेरे मैंने अभी तक जितना भी शोद किया है उससे जो भी अनुमान बनता है उससे ऐसा लगता है कि अनुभव के पूर में जो बोध है वही अनुभव के बारे में अनुमान है उसके पहले बोध क्या है इसके बारे में अनुमान है तो बोध के पहले बोध का नुमान बनता है और आभास के पहले आभास का नुमान बनता है जिसका नाम भास है तो मेरे अनुसार मैं भी अनुभाव क्यूंकि दर्शनकार को जो लिखना वो तो उन्होंने लिख दिया उस पर जो भी हम स्पष्टिकरन करेंगे या तो अनुभाव मूलक क्यूंकि चर्चा अनुभाव के बारे में है या अनुभाव के पूरु कि सितिका होगा तो मेरी जो अभी ये जो भी संप्रेशना है ये अनुभाव मूलक के मुझे स्पष्ट है मुझे अनुभाव नहीं है इसके बारे में मेरे मन में कोई भी संदिक देता नहीं है मुझे बोध नहीं है इसके बारे में भी मुझे में नहीं है और आउधारना नहीं है इसके ब सब्सक्क्राइब गलते डिरिक्षंड कीफिल्यक्यारारे में है है यह एसे मने स्विक मतरती है, तो आप जो भी सुनते हो, उसको उस रूम से सुनिए और आप बहुत भी कहरा हूं वह आप के लिए सोछदे ऊंगे आप भी कुछ सोचे होंगे, तो मैं जो सोचा हूँ, आप जो सोचे हैं, और बाकी लोग यो भी सोचते हैं, हम जो भी परसपरता अध्यान के करम में जो भी हम करचाय करते हैं, वो एक दूसरे के लिए एक मार्श दर्शिका के रूप में हैं, निर्शिका के रूप में हैं, जो बस्तु है उस तक हम लोग समिलित रूप से पहुंच पाएं इस रूप में यह जो भी संप्रेश्णा का जो करम है इसकी मुझे पूरकता नजर आती है बाकी इसकी उप्योगिता इस सत्र की एक प्रशार के रूप में एक सूचना के प्रसारण के रूप में यह साथ पर हैं और यह फॉर्ण साइज कल कुछ लोग कह रहे थे कि छोटा था तो उसको थोड़ा बढ़ा करने का मैंने कुछ रहतने किया बटू बहुत पका नहीं होगा तो हम लोग शुरू करते हैं ठीक है चैतन्य सदा ही जागृती क्रम में आत्वा जागृत है निद्रा हो रहा है कि निद्रा मतलब जो गहरी नींद है वो जड़ शरीर का स्वभावी गुण है तो यह भी हम इसे कर सकते हैं कि यह केवल शरीर का नहीं हर जड़ वस्तु फिर निद्रा में है मतलब वो जगा नहीं है तो एक प्रकार से फिर यह भी हम अनुमान कर सकते हैं कि सोते समय हम स्वयं के जड़त्व का ही killedों करते हैं में के जड़त्व का अनुभख करते हैं उसमें चैतनी क्रिया के होने का कोई प्रमान हमको जिलता निद्रा के अवस्था में तो स्वाभावी गुन निद्रा है यеना इसलिए उसका नाम भी जड़घ यहां पैदा होकर बड़ा हुआ महाराष्टर में महाराथी में कोई भारी वस्तु को जड कहते हैं जैसे भाषा के रूप में भी जड बुद्धी कहते हैं और लोग कुछ सोच नहीं सकता इस हर्द में जड का परिभाषा या इसके शब्द का चयान किया होगा ऐसा हम अनुम इडिक्षन के दिष्टी से भी ये बहुती एक महतुपूर्ण मुद्दा है जैसे हम प्रती दिन रात को आठ घंटा सोते हैं विश्राम करते हैं उसमें कुछ कलपना भी होती है कोई स्वापन भी होता है कुछ निद्रा का भी समय होता है उस समय स्वयम होने का प्रमान हमको संसान होने का प्रमान हमको बहुत ज्यादा नजर आता नहीं प्रमपरागत रूप से भी बहुत सारे लोगों ने इस पर जो भी शास्राप किया तर्क विशार विमर्श किया ये भी तर्क दिये गए कि क्यूंकि जैसे स्वापन वस्था में कोई वस्तू रहती है ऐसा लग प्रमान है उसका प्लोकन है उसको निकालके जागरे तवस्था में उन्होंने उसको पेस्ट कर दिया तो क्यूंकि ये भी हो सकता है कि जैसे मैं आपके सामने भी वह्त हो रहा हूं ये वास्तविक्ता नहीं है और ये अपने में एक स्वपन है इसको हम कैसे बोल पाए निध्रा जो है ये जड़ का सभावी गुर्ण है और चेतनय सदा ही जागरिती करम अत्रवा जागरिती है इसको आगे स्पष्ट करते हैं जागरिती की तुल ना में ही स्वपन एवां सुष्भ्ति का भिधन है तो स्वपन एवं सुशुप्त जो अवस्था है इसकी तुलना जागृति के सिति से है इन्हों ने इसको ये स्पष्ट कर दिया मतलब सच्चाई का जैसे समेधन शीलता अभी मानव जो जागृत सिति में है उसमें कोई भी वस्तू हुने का जो मापदंध है वो जागृत प्रकार से एक composite एक इक है जिसमें चैतन्य पक्षय और शरीर जड़ है निद्रा उसको स्वभाविक गुन है परन्तु यह चैतन्य इकाई जब जड़ एकाई के साथ तताकार हो जाता है वह स्वयम को भी जड़ मान ही लेता है इसलिए फिर confusion की बात है तो कौन सा पक्ष जड़ कौन सा पक्ष चैतन्य और चैतन्य में फिर कौन सी क्रिया जड़तों के साथ तदाकार हो सकती है और कौन सी क्रिया जड़तों के साथ तदाकार नहीं हो सकती है यह फिर मानों के लिए अध्यन का इंदू बन जाता है इस अर् कुल मिलाकर जागरति को पिर ये नहीं कहरे हैं यहाँ पर अन्तता है तर्था में जो भी अनुभव होना है जो ये प्रति में प्रकृति का जो दर्शन होना इसके कोमिनेशन को पिर जागरति नाम देने मा desta को सब्था का ये तो हमको स्पष्ट है अनुभूती योग ये शमता परेंत रूप गुंद सभाव की अभिवेंजना हवी है तो अभिवेंजित हो गया का मतलब अनुभव हो गया अभिवेंजना का मतलब है कि अभिदे आर्थ वेंजना ये अभिदे पूर्वक वेंजना अभिदे पूर् की समाधान का जो चर्मोत कर्ष बिंदू है अनुभव है इसलिए अनुभव परेंत जो भी रूप गुण स्वभाव का अभिवेंजना प्रसिद्ध है इसमें हम यह भी आप नोटिस करेंगे कि इसमें धर्म नहीं दिया है अनुभूति योग के शम्ता परेंत रूप गुण रूप गुण स्वभाव की अभिवेंजना ने लिका है कि धर्म की मात्र अंततह अनुभूति ही होती है उसका दर्शन नहीं होता है, धर्म की मात्र अनुभव ही है कि हम मानवभव धर्शन में भी पढ़े हैं और इस पुस्तक में भी हमको एक उलेक मिलता है कि रूप गु दर्म जो वास्तविक्ता है या वास्तविक्ता का धर्म जो आयाम है ये बुध्धी या बोद में या प्रतिती में पूर्ण तया समाता नहीं、「 इसको आनुभव अवशक हो जाता है इसलिए रूपकुन धर्म के संयुप्त पिर अनुभव होता है इसलिए जागरती जो है यह अनुभव के साथ ही पूरा होता है उसी को फिर पूर्ण जागरती भी आगे कहेंगे जिससे अनुभव से जिससे हर शोकादी द्वंद्व का प्रसव होता है अच्छा ने ! अनुभव योग जशम्ता तक थाना हर शोक बरादी अपरसेव होता है क्योंकि अनुभव परइंद जो है अभिभेंजणा भावी हैंमेक कि सरोतो मुंग्य समाधान अनुभव परेंद उसकि निरेंदरतत जो है अनुभव है नहीं इसलिए हर्ष और शोक हर्ष और शोकताव समझती हैं इसका द्वंद की पूरी संभावना बनी ही रहती है आगे सम विशम मध्यस्त में मध्यस्क्रिया व्यापक सत्ता में अनुभोपूर्वक समाधानी संतुष्ट एवं आपलावित है है तो जो सम्विशम क्रिया है। एक सम्वेश होता है एक विशम्वावाष होता है। तो यह सम्व विशम्व पूर पूर्वठ समाधानी संतुष्ट एवं आपलावित है तो इसको ऐसे देखेंगे। तो 4.45 क्रिया से शुरू करते हैं तो चित्νοने जो सम्व और विशम है यह बुद्धी में के जो सम मध्यस्त है उसमें संतुष्ट हो जाता है बुद्धी में जो सम मध्यस्त है वो आत्मा के मध्यस्तता में संतुष्ट होता है और आत्मा का जो मध्यस्तता है वो आगे जाके व्यापक वस्तू में या व्यापक सत्ता में वो संतुष बहुत ब्यूटुफुल इसमें दी देखेंगे तो अमानुवियता मानुवियता में मानुवियता का मतलब है यहां पर मानुवियता पून जीवन जो अभ्यास दर्शन में अधिन किया गया तो मानुवियता पून जीवन का मतलब मानुवियत इसकी विशे स्वभाव का ग्य मानव्यता में दोनों हैं य्कितना ग्यान और आचरन ता दिव्य चेतना का ग्यान और अतिसंत्रिप होता है तो ये त्रिप्ट, संत्रिप्ट और अतिसंत्रिप्ट हमको एक क्रम यहाँ पर दिखता है अगे रहस्यता से अज्यान, अज्यान से ब्रह्म, ब्रह्म से मोह, मोह से अक्षमता, अक्षमता से अमानवेता और अमानवेता से ही रहस्यता है, तहां, quite straightforward, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, जो हमको समझ में ने आया, वही रहस्यता है, तो इस रहस्यता के तारण ही अज्ञान का प्रसव होता है, अज्ञान ही ब्रह्म है, क्योंकि जो जैसा है, या तो उसको देखने सकते हैं, या दिखता है, तो फिर आधूडा दिखता है, या कलर दिखता है, तो जैसे एक संबंध है, तो जैसे मा एक संबंध है, तो मा संबंध अस्तित्यों में जैसा है, वैसे नहीं दिखता है, या तो आतिव्याप्ति दोष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष तता उसके पौलन, पालन, पोशन और संदक्षन के लिए सक्षम अपने आपको नहीं पाते हैं, उसमें अक्षमता ही रहेगी कुँकि कोई न कोई दल्ती उसमें नहीं थैं, इसी से फिर अमान्मियता का प्रसभ है और अमान्मियता स्वयम में रहस्य हैं, एक लूपिंग अग्यान की बात हुई ब्रहम की बात हुई यथार्तता की सहज अनुगूति यथार्तता जैसा है वैसे ही उसको अनुभग कर लेना उसके योग्यशंता योग्यता पातरता को पा लेना तथा उसको प्रमानित करना इसका नाम है जागरिती तथा प्रहमता मोक्ष का यह मतलब प्रयोग प्रमान तथा व्यवहार्वान की रूप में यह्यान।। नूसथी कि जो इसित्ज़ी रूप में परमानन या इसे प्रमान वाला रूप है। भगी दारी वाला पक्ष प्रमानू परमपरा ये शूठा वें,id stereotype दीखता है और व्यवथते नियुद नियुक ga प्रमानित हो जाना और उसे परमपरा भी हो जाना और जो जागृती काई है वह भी हो घूंदू हैं उसके संतुलेंट बिंदू में फिर हम जागृति को सम तर्टे को सब्सक्रा नहीं, इसलिए का अभाव में बगाउब यहां पर जागृती को क्रिया के साथ जोड़ा दूंगे हैं कि जो भी हमको सुनने में आता है कल भी कहा था कि सामान मनुश्य दोपे न ग्यानी है हम लोग न विज्ञानी न अच्जी कहा है यह ब्लेटा करणा अस्तित्व है और उस्छेतना का श्तित्व नहीं है जैसे बहुतिकवादी दर्शन法 तो में हमको सुंदे में आता है या आधर्श्वादी या अध्यात्मवादी दर्शनुमें जो सुनने में की आता है क्रिया की सर्चा जरूर है परंटु जो हम जगरती या मोक्ष की बात करेंगे या अंतिम् मतलब यह नहीं कहा जा रहा है कि क्रिया भिन्वस्तु है क्रिया ही जागरित होती है क्योंकि चैतन्य को क्रिया के रूप में तेचा सब्सक्राइश करने के कारण कि इसको पहचानने के में से लाइन बंपा रहना है नहीं तो यह लाइन लिखना बंता नहीं तो कृषिय का अभाव नहीं है फ्रक्रत् involve नहीं है इसका दूसरा भी उसर पक्ष है कि फ्रक्रति कर aircraft हैं जागरिति के यहां घंडती के आवशकता है ये इशराम ही है तो अंदर जो भी द्वंद्व है और उसके कारण जो पीड़ा अशांती दुख ख्लेश जो भी होता है उससे हम मुप्त होना चाहते हैं या उसको हम एक अच्छे स्थिती में परिवते हैं इसी स्थिती का नाम विश्राम है यह केवल सत्य में ग्यान एवं अनुभवी है अं को इसी की ठता है ऑके पानण जीवन सहेज्स लक्ष माश केवल अनंद आसा ने लिखा है और संतोष भी है तरह सुख के चार स्तर भेद हैं ऑपना भाषा देने जाएंगे और सुप्र्कार के सुप्णू और मन वें व bridge के योगफ़ में श्क को ठीवर चित्य तता बुद्धी के योगफल में संतोष तता बुद्धी तता आत्मा के योगफल में आनन्द। इना ये मानुर जीवन में इसका जो मतलब इसी की तृषा है और इसी को फिर पूर्ण विश्राम कहे रहें तुप्शांती संतोष आनन्द। तो केवल आनन्द है ऐसा नहीं कहा जाए। तो इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि जब तक हमारे देखने का स्तर है वो केवल रूप और गुण तक ही सीमिध है तो उसमें विश्म होने की प्रधान साथ में कुछ सम हो सकता है और मध्यस्त की कामना या मध्यस्त की अवश्रक्ता हमको मैसूस होती है इसको गदूरे सभाव के योगफल में स्वभाव के योगफल में उसमाफमक जीवन कब हम पा सकते हैं जब स्वभाव का सक्षादक 10 हो जाती है या सव्भाव धर्म पर शाक्षादक Quinn tweh उससे स्वभाव पर अधिकार आता है इसको अवधारना के रूप में भी बताया गया है इसमें भी मध्यस रहता है परंतु विशम तुट जाता है इसको मोटा मुटी यही हम देखेंगे तो मानवितापुन जीवन के स्वभाव का ज्यान तता उसके आचरन की प्रवृति अवरिति के रूप में हम पैटान सकते हैं तता रूप गुण स्वभाव धर्म के योगफल में मध्यस पतिष्था है तो मध्यस पता मतलब फिर अनुभव ही है और इसलिए धर्म जो है अंद्रतहा अनुभव के पूरा ह सब्सक्राइब और प्रतिष्था के व्यंद के ऐसे अधिक प्रतिषथा के लिए रूप गुन सब्सक्राइब अधर्म से अधिक इन दो इसको हम कैसे देखेंगे कुछ यह सम आ जाएगा ना विभाव जो है यह मध्यस्त हूगया और प्रलय जो है यह विशम हो गया, तो जो भी जैसे एक पौधे का उगना उसका बने रहना और उसका घटना तो उद्भविभव प्रले हैं ना, इसी को फिर रजोगुन, समोगुन और तपोगुन भी का है, इसी को फिर सम विशम या सम मध्यस्वर विशम के रूप में भी हम अध्यन किये हैं, यही जो वस्तु है, यह चैतन अवस्था में गठन पून्था, क्रिया पून्था और आचरन पून्था को सिद्ध करता है, तो क्या मतलब हो असका गठन पून्था के बाद क्रिया पून्था पर्यंत हैं ना, रूप और गुन का विशम अवस्था में रहना, पून्था मे इनका ज्यान पक्ष है इनको अभिवेक्ट करने का प्रमान पक्ष है अंततहा प्रमान के पहले ज्यान होने की कोई बात होने सकती परंतु ज्यान होने के बाद ही प्रमान होगा तो जिस इकाई को ज्यान होता है उसको तो प्चलता ही कि ज्यान हुआ है उसको अपने में कोई दिखेगा ही वो परंपरा में जब तक ट्रांसवर नहीं हो जाता है तब तक परंपरा रच परमान नहीं है इसलिए फिर हम उसके ग्यान तथा प्रमान दोनों पक्स के हम बारे में हम देखेंगे अभ्यास दर्शन वाले सतर में थोड़ा सा थे तो उसमें इस पर छोड़ी सी चर्चा हुई थी इनना तो आचरन पून्ता को सिद्ध करता क्या है मध्यस पतिष्टा ही आज को सिद्ध करता है इकाई इकाई रूप गुन सभाव एवं धर्म के योगफल में ही स्थापित संबंदों में नहीं का अनुभव करता है तो यहां पर अनुभव के शेष्ठत अनुभुव सवभाववण धर्म के योगफल में है इनको पूर्ण तया infinity कर सकते हैं तो इसको हम एसे भी समझ सकते हैं कि विश्वास से शुरु होता है यह स्था खार मूल्यों पूर्ण मूल्य के रूप में हमने अध्यन किया है इसलिए पूर्ण मूल्यों की जो अनुभव है यह अनुभव पूर्वक्षी होता है यही समाजिक्ता का परिणाम एवं पूर्ण सतर्था है पूर्ण सतर्था पूर्ण सतर्था मेरी आनुसार बौध श्यूष्व पूर्ण सतर्था करो एसका क्या मतलब हुआ जब सफ यह अध्यन के क्रमने पूर्ण सतर्था आ जाती है इसको प्रें जीवन अभ्यास दर्शन को अध्यास दर्शन को अध्यन करते समय हमने ये भी देखा था कि मुल्यों का अनुभव होता है और अनुभाव का मतलब ही भास आ uniform upon अनुभूर्थी की क्रम है सारे ही अनुभव है मनुष्य तो अनुभव आयाम संपूण मानव में है और में मानव के रूप में संपूण जीवन में और अन्त तह जो पूर्टान को रहता है किसी वस्तु या Dra صिका कसी एक आयाम ने या रख, हलो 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 ह अचको ठीक है, धीक अके लुट्टोराचा तो टो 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 कोड़ी की डिक करा रिये परेंग अवाई रारी अभी आपको तो के नाओ के लिक नाओ र्यावाज को की ने फिर्ट रारी आवाज की अवाज रारी ने लूट पर रारी आपको यहां पर एक स्टॉम हुआ था निसर्ग बोलके तो नैसरगी क्विदी से यह सत्र जो है रुग गया है एक मिनिक निसर्ग स्टॉम में यहां के जो केबल है इसके इंटरनेट के सारे गिर गए तो यह नैसरगी वजय से तुग गया अपना थी के बढ़ाते हैं इसको आप अपना थी के तो तो यह तो नहीं सर्गिक कि थोड़ा रिपीट करें तो यह यहां पर हम थे रूप गून सभाव धर्म के योगफल में ही स्थापित संबंदों में निहित स्थापित मुल्यों का अनुभव करता है इस वाके पर शाय थोड़ी सी दिकता गई थी चीज़को मैं वापस रिपीट करता हूं तो जह यहां पर हम अनुभव शब को देखें तो अभ्यास दर्शन का हम यहां पर स्मरण करेंगे कि मूल्यों का अनुभव होता है तो मूल्यों का अनुभव जो है संपूर्ण जीवन ही करता है जैसे मन जो है समान और मम्ता जैसे मूल्यों का अनुभव करता है विश्वास मूल तो यह अनुभूदि करता है, यहां पर ये हम देखेंगे, तो यह लिखा है कि सामाजिक्ता का परिणाम एवं पूर्न सतर्ता की सिति के बारे में बाप कर रहे हैं, तो पूर्न सतर्ता की सिति कब बनती है, सत्य बोध में क्यंकि धर्म का भी बोध हुआ रहता है, सभाव धर्म के संयुत रूप में बोध होता है धर्म का भी बोध हुआ रहता है सत्य का भी बोध हुआ रहता है इस स्थिती का नाम है पूर्ण सतर्ता की स्थिती इस पूर्ण सतर्ता की स्थिती में ही हम अन्तत्रह जाके थापित संबंदों में नहीं सभी स्थापित मूल्यों का अनुभाव कर पाते हैं उसके पहले सारे स्थापित संबंद निर्वा हो जाएंगे ऐसा भी नहीं है और सारे स्थापित मूल्यों का जो है चेतन्य इकाईय साधत अनुभव करेगा वो भी नहीं है उसके पहले उसका प्रतिती होगा उसके पहले उसका भास आभास और भास होगा कि हम उसमें अध्यन किये थे अभ्याष दर्शन में कि मानविता पूर्ण जीवन में सरो प्रतम अनुभव में आने वाला जो मूल्य है वो विश्वास है विश्वास है यह वाकिया आपको याद होगा तो सरो प्रतम विश्वास अनुभव होता है उसके बाद फिर शद्धा पिर गौरवात्सले इसक्रम्स अनुभो होता है और अंततह जाके प्रेम मूले का अनुभो होता है तो यहां पर यह जब बात कर रहे हैं अनुभो होने का तो यह इस्थिति के बारे में वर्नन है यह लिखा है इंगित किया है फिर लिखे है इस शम्ता से परिपूर्ण होने तक मानव में गुनात्मक परिवर्तन तथा परिमार्जन भावी है। तो व्यापक वस्तु में अनुभव होता है। अनुभव में जाके संपून मतलब त्रिप्थ हो जाता है। संत्रिप्ति के रूप में हमने कुछ पेज के पहले हमने अध्यन किया था। और यह संदिग्दिता रहने परेंत अनुभव नहीं है। तो यह भी एक चेक है कि हमको फिर अनुभव हुआ है कि नहीं। यह हम कैसे जांचे कि हम में संदिग्दता बचा हुआ है। इस मतलब है कि फिर अनुभव नहीं है। तो उसको फिर प्रमानित करना ही बनता है और प्रमान का तात्परे क्या है वो आपने में एक चीज है परन्तु रूप गुन सवाध धर्म का ग्यान होना और संपून सापित मुल्यों का अनुभो होना इसके बाद ही फिर एस्थिति की बारे में बाचीव है तंदिक्टता पर करम से अगरी का नाम जागरिती क्रम है फिर आजे हर स्षिष्टि में पाए जाने वाले थि्रुभाू भाव भाव अभाव परिनां परिपाक संबन्द ज्यान योग शमता योगता पातरता की अपूर्णता ही आया है तो मया रुपी भारत में पिछले 1100-1200 वर्षों से इसका जो पंदर्ब है माया का इस रूप से है कि जो जन्मानस में एक पॉपिलर चर्चा में जो आती है बादचीत में लिखा क्या गया है अपर नहीं जालते पर जो चर्चा में आती है बैसे संभाव बनती है एक तो संसार होता नहीं संसार होता नए 스ंग एक की सर्ट में flor की सर्थ में क्योंकि उसका कोई винए त्रय श्क्तर नहीं है यह लप्टॉप का फाय स्तर नहीं है तो यह एक व्यवहार सरथ के रूप में प्रतीबादित कि यह लपकाप एक सत्रय करक이스를 है अंततह यहां रहता तो इसी को मद्यस दर्शन मेरी देखेंगे व्यवहार इक सत्य को ही वस्तु स्थिती सत्य के रूप में देखा है तो इसको एक स्थाई भाव एक स्थाई तो दिया है व्यवहार इक सत्य को वस्तु स्थिती सत्य के रूप में क्योंकि इसके बिना व्यावार, प्रटेक्ष रूप में जीना असंभव है, आपके साथ बाप करने के लिए, व्यावार करने के लिए पहला, मानना पड़ेगा कि आप हैं, य ही आप नहीं है, उसके बावचुत मुझे आपके साथ बाप करना पढ़ रहा है, क्या काफी एक परिपाक, उसका जो भल है, उसमें जो नहीं समभन है और इन सब का ज्ञान, योग, शमता, योगता, पातर ताकि अपूर्नता ही माया है। और जो शिफ्टिंग है वो इस रूप से हमको माया वाले शब्द में दिखता है यह बहुत बड़ा एक शिफ्ट है यह जो दो लाइन है पिछले भारत में प्रचलन में एक विचारधारा के अनुसार पिछले ग्यारा सो वर्षों की जो इसमें कम से कम व्याख्याएं और जन आगे वातावरणस्त वस्तु स्थिती संकेर ग्रहन योगिता व्यापक में स्थिती ज्यान ख्षमता इकाई के जगरती पर अधरित है तो जो वस्तु स्थिती संकेर ग्रहन जो योगिता है यह वातावरण का होता है जैसे यह लैप्टॉप है यह कमरा है यह सब को फिर वा मैं ग्रहेन कर पाऊं उस संबंद के दोरांन निर्वा करते समें कि यह मेरी जागριती के शमता पर निर्भर करता है तथा व्यापक में स्थिती घ्यान-शमता क्योंकि स्थिती होन है व्यापक अनुभगं शमता जो है उस का एकाई के जागरिती पर अधारित है तो वेरी क्लियरली यह डिमार्केशन हो रहा है कि आस्तित्र जैसा है वैसे है तुम समझ सकते हो है कि नहीं कुल मिलाकर मुद्दा इतना है इसी को फिर जागरिती क्रम के रूप में पूरी एक क्रम बद जो है श्रिंखला सतर्ता सतर्ता से सतर्ता पून फिर सजक्ता और तरीका की रूप में हम अध्यन करते हैं तो प्रकृती में कोई खोट नहीं है अस्थित्य में कोई कमी नहीं है मनिश्य को उसको समझने में जो शम्ता योग्यता पातरता है कुल मिलाकर जो अंतर है वो इतने में ही है फिर कह रहे हैं ऐसीक शम्ता की अपूर्णता तक अमान हो जाता है फलतहा अमानियताता हुआ कि हम यहां पर थे अभी वेंजना के रूप में तो उस वाक्य को एक बार पुना पढ़ लेता हूं कि अभी वेंजना क्रिया यह वस्तु सिति वत्ता की पूर्ण स्विकृति ही अनुभूति है तो इस वाक्य को काक्यातात्पर बनता है अभी वेंजना की पूर्ण ग्रहन क्रिया तो वेंजित होना जीवन में कौन सी काया होती है मन तीचित तता बुद्धी जो है यह वेंजि बुद्धि पूर्ण तया आत्मा के संकेत ग्रहन करने योग्य हो जाना ही अभी या अनुभाव के अनुसार फिर बुद्धी का अपलावित होना ही अभी या वस्तुस्थिति वत्ता का वस्तुस्तिती सत्य वह वस्तुधत प्रकृति के अधिक विकास के अधार पर अधिक विक्सित की अभिवेंजना अभिप्राय सहीत वियंजना और कम विक्सित की व्यंजना प्रशिद्ध है तो अभी वेंजना और वेंजना में क्या अंतर है वो इस वाले लाइन से हमको क्लियर होता है कि जो जागरित मतलब जो अध्यन करने वाली जो इकाई है उससे कम विक्सित प्रकृति की वेंजना होती है और उससे अधिक विक्सित प्रकृति की अभी वेंजना है वापस साइल आधिक विक्षित है अधिक विक्षित है मिला कर में ही प्रत्य क्रिया की अभिवेंजित विक्षित है कि हैं आत्मा से बुद्धी हो जाता है तो इस रूप से हम यह करते हैं कि को आगे बढ़ते हैं कि अभी वेंजणामें वेंजणामें उप्योगिता का संकेत है तो यह भी इसे गुणात्मक परिवर्तन के लिए परेड़ना तथा शंकेत प्राप्त होता है अभिदय प्राय मतलब अभिदय जैसा ही अभिप्राय है जिसमें अभिदय का भास या आभास होना अवश्क है तो सरोतोमुकी समाधान का भास और आभास से हमको अभीदे क्या है या सरोतोमुकी समाधान क्या है अभी वेंजना क्या है इसके बारे में हमको पता चलता है इसी से अभीदे का भी पता चलता है जैसे अभी हम दर्शन का अध्यन करते हैं तो इसमें संपून प्रकृति का चा मिली एक प्रकार की कि इस अस्तित्व और प्रकृति के प्रती अभी तक जो हम अनभीग्यत है हमको उसके बारे में पता ही नहीं था उसके बारे में पास होने मात्र से उसका स्कृष्टिकरण मात्र से ही हमको काफी आराम अपने में मैसुस होता है यही अविदे का भास और आ आप्ता में अनिश्चित कलपना में उसकी अनित्यता एवं और भांगुर्ता का सुषुक्ति इन की जड़ता भास अभास और अनुमान करें तू यह जो तीन स्कितिया है जागर तवस्था में प्रक्ति होने का हम को पता चलता है उसकी नित्रेता का पता चलता है उसकी परिणाम शीलता का भी पता चलता है जैसे धर के बगल में एक पेड़ है कल भी था आज भी है और g tubing रहेगा यह हम विश्वास करते हैं और उसमें कोई परिणाम भी होते रहता है, ये भी हम विश्वास करते हैं, हमारे साथ के जो लोग हैं, वो भी बने हुए हैं, इस पर हमको विश्वास होता है, आगे किसी दिन वो नहीं रहेंगे, ये कहीं न कहीं पता ही रहता है, हर आदमी को किनकी शरीर कमर्ची होता ही है, हर आदमी इसको देखता है यह एक accepted factor उस समय भले ही खराब लगे यह पता ही रहता है कि किसी दिन हमको भी जाना है और सबको जाना ही है तो जागरत अवस्था में इसकी नित्यता तथा परिणाम शीलता का भास और आभास रहता ही है वैसे ही स्वपन अवस्था में अनिश्चित कल्पन नहीं कहेंगे वह जागरती के स्वरूप में चित्रन और विचार और मन के क्रियाश कलाप के रूप में हम पैचान सकते हैं परंतु उसके पूरों में उसकी अनित्यता एवंक्षण भंगुरता का क्यूंकि कुछ समय के लिए रहता है उसके बाद खतम हो जाता है रात को ज सेर देखके डर रहा था वह वास्तव में ऐसा कोई परिस्थी थाई नहीं यह दिन में आके ग्यान होता है इसलिए इसके कुछ पेजिस के पहले वह रेफरेंस आया था कि जागरती के तुलना में ही स्वप्न तथा सुशुप्ती की जड़ना है तो जागरती ही उसका पेस ह यह इसलिए भी मेंतुपूर्ण है क्योंकि दिगत में कई सारे विचार धाराओं में पपन अवस्था के खंड भंगुरता को लेकर उस तर्फ को जागरती के अवस्था के अनुभाव पर सुपरिम्पोस किया गया क्योंकि सपने में जो दिखता है वो नहीं होता है में जो दिखता है वो भी नहीं है तो वो शुनिता में जाके पहुंचा दिया तो जागरित स्वप्न और सुशुप्ति के अनुभाव को लेकर इन में से किसी एक को धुरूब बिंदु मानकर जो तर्फ को जब फैलाया गया उससे मनुष्य के होने को और प्रकृति के होने पर बहुत सारे प्रश्निशिन लग गए इन वाक्तियों से हमको समझ में आता है कि इसके मूल कारण ध्रम ही है इसका मूल कारण कल्पनात्मक एक प्रोजेक्शन ही है यथार्त में होने के रूप में धर्म को समझने से फिर जागरत अवस्था स्वप्न अवस्था तता सु इसी का परिणाम है कि यह सब अनुभूती के लिए त्वरण की भूमिका का निर्वहन करते हैं क्यूंकि यह सारे भिन भिन नवस्थाओं से एक मनुष्य गुजरता है और मैं अभी जो कह रहा था कि लोग इसके बारे में आज तक सोचे ही है बहुत सारे लोगों ने उसको कुछ उसको समझने का परेत्ने भी किया है किसी के कारण यह आगे अनुभूती के लिए सोचता है कि वास्तविक्ता में क्या है मैं हूं भी को नहीं हूं और संसार हूं भी कि नहीं है इस प्रकार के जो प्रश्ण है मनुष्य पहले से curiosity जिग्यसा करता ही आया है तो यही का सकता है कि यह जो भी सोने का जोकरिया है यह मेरी अवश्यक्ता नहीं है जीवन के अवश्यक्ता नहीं है यह शरीर के अवश्यक्ता है तो सोना जो है शरीर को सुलाना है तो मैं सो रहा हूं यह जब कहता है तो मानाव के रूप में भाशा बनता है जीवन के रूप में बने रूप से वह बंदी हो जाते हैं शारीरी क्रिया चलती रहती है इसको फिर हम निज्रा के रूप में प्रती दिन प्रती रात हम लोग या दिन में उस लोग दिन में सोते हैं उसको अनुभव कर सकते हैं ठीक है आगे कि जब आनुभव दर्शन के बारे में बात करने के लिए जब आया तो मुझे लगा कि इसमें बहुत तो स्पष्ट है तो हम आदे घंटे में एक एक चैप्टर कर देंगे अब एक एक लाइन को अब ऐसे देखके रिदी उस पर बोलने के लिए वह बनता है तो इतना सारा बन करने के लिए एक लाइन के तुम मेरे भी अपर मैंने भी सुचा नहीं था कि इस पर हम इतना समय करेंगे अवशकता है नहीं यह नहीं जानते आगे संपून प्रकृति ब्रहम में अनुप्रयानित होना रहना पाया जाता है अस्तु उसके उसकी अनुभूति योग शमता योगेता पातरता से संपन होने तक आनंद की निरंतरता नहीं है तो आनंद की निरंतरता होने के लिए आनंद की निरंतरता जो है अनुभव पुर्व की होता है वो सब्सक्राह fulfilled को अनुभब करने क्षमता योगता पातरतल नहीं है उसके लिए मानुता पून व्यूहार का अनुतारहन अनुसरन तथा अधिमान्वीययययययययययययययययय, पुरवतिक जीना, तन्मंध, धन, रूपी, सदुपय Okay. रूप में जीने का अनुकरन अनुसरन करना है जब हम कहते हैं अनुकरन अनुसरन एक हेस एक व्यक्ति समधानित है और अनुभर संपन्न है तो वो चाही पीते हैं हो सब्य गया ग्यान आते हैं और हम भी सात गजे दे करते हैं एक है रूप आत्मखविदी से उसका अनुकरन करना उसको रूपस उपासना भी किसी जगह का है जैसा कर्ण दर्शन में तो एक व्यक्ति जैसा करता है वैसे देखके मैं ही उस दिन चरिया को फॉलो करूं वैसे ही बाप करूं वैसे ही उदार्ता का प्राक्टिस दूसरा है हमारे गुण जागरिती के गुणों की रूप में हो जाना यह फिर अनुकरन अनुसरण का मतलब होता है यह अनुकरन का मतलब होता है कि हमारे जो गुण है हमारे में भी विश्वास सम्मांसने और कृते गिता के भाव आ जाए यह फिर वास्तविक उपासना है वैसे ही हमारा स्वभाव भी है और वैसे ही धर्म की भी हमारे में वैसी ही अनुबुटी हो जाय है वह अति मानविता-योग के अभ्यास ते संबंदिय ज्यान- apoyo के रूप में जहने वहने के लिए पहले मानवेटा-पुर्ण वैवहार-पुर्ण- अनुगुति के लिए हम जो अभ्यास करते हैं यही एक मात्र उपाय है इसका यह मतलब है कि मानविता पून आचरन को नहीं सोचते हुए उसमें अनुकरन अनुसरन तथा प्रवृति न होते हुए अतिमानविय योग्य अभ्यास के बिना हम अनुभो को प्राप्त कर लेंगे इसकी संभावना नहीं है तो आगे बढ़ते हैं सम्मेदन क्रिया ही क्रिया के साथ आस्वादन सानिध्य और संगर्ष में स्थित है कि स्थिती में है आस्वादन की ख्षन भंगुरता सानिध्य में प्रेर्णा संगर्ष की असहनियता प्रसिद्ध है तो यह सम्मेदन क्रि वही सामने वाले के भी जुख दुख का वही कारण तो यही क्रिया आस्वादन सानिद्य और संगर स्थिती में है तो आस्वादन में वह क्या होता है जड़ प्रकृति का आस्वादन मतलब भोजन का अच्छे तो पहाड पर चड़के जो सीन दिखता थोड़ी देर के लिए अच्छा रहता उसके बाद चले जाता है तो एक शेष्ट वेक्ति एक अच्छे वेक्ति या कोई ऐसा वेक्ति जिनमें ऐसा कोई अच्छा ही है या अच्छा गुंड है जो मुझ में नहीं है उससे फिर हम प्र सेवा का भाव नहीं है या सेवा की प्रवर्ति या व्रिति नहीं है उनको देखकर एक पिर्णा मिलता है कि मैं भी ऐसा सेवा भावी बन जाओं और संगर्ज की असैनियता तो संगर्ज जो है व्यक्ति के साथ भी हो सकता है और प्रकृति के साथ भी होता है दोनों का ही अस बुद्धी बोध अभ्यासी चित्य चिंतन अभ्यासी वृत्य तुलन अभ्यासी और मन आश्वादन अभ्यासी है तो आत्मा बुद्धी चित्य वृत्य तथा मन के क्या objective है यह बता रहे हैं तो आत्मा अनुभो करने वाला बुद्धी बोध करने वाला चित्य चिंतन करने व्रित्तितुलत्वारतर्शनी तता मन आस्वादय करने वाली स्वादन वाला इकाई ol यह ऐसी फाकल्टी जो इन चीजों को करते हैं इसी को मानव्यवार दर्शन में भी अध्यन के हैं मन रसग्राही वृत्ति तत्व ग्राही चित गुन ग्राही बुद्धी सत्य ग्राही तत्ता आत्मा जो है अस्तित्व ग्राही तत्त है तो उसी को यहां पर इस रूप से अंको औरॅध क्लियर आगे का मतलब है किस वस्तू का है fix व्यापक वस्तू का सानिध्य का अनुबूति होने तक शतर्ता प्रिक्राही तहता है तो सतर्था जो है यह वृत्ती से निस्रित है सतर्था तो जो धर्मपून विचार है उसी को फिर सतर्था कह रहे हैं तो चित्य के मूसार वृत्ती होना और वो चित्या मूलत बुद्धी या बोध मुलक बुध्वी के अनुसार जब उचित्त हो जाता है, तो उस ग्रियह को सटर्षा कहरे हैं, सजक्ता में क्या हो रहा है, बुध्षी आत्मा का संकेत ग्रहन करने योग्य हो जाता है, संकेत ग्रहन कर भी लेता है, और उसके बाद अनुभोमूलत बुद्धी हो जाता है इसका नाम सजक्ता है तो सजक्ता जो टर्म है वो चिट्ध और बुद्धी के делатьform में सजक्ता है और सटर्था मतलब वृरिंति तता चिट्य के यौक्वल में है तो प्रत्यावर्तन की बिना जो प्रत्यावर्तन हो उसकी निरत्रता यह बिना विद्धी को निरय नतरती मिवाइन इसके निरन गुंकी निरनज की आत्मसाद करती है भी तो यह दिखता है कि settlement को क्या होगे दो मर्दल करती है इसे वाकिये को कैसे संभित सब्सक्राइब को प्रेना है बुद्धी पर हर समय उपलब है समय उपलब की क्षमता बुद्धी में पाई जाती है इसलिए वृत्ति में भी ज्याय धर्म सक्ति के रूप में सम तता मध्यस्त की प्रिर्णा को स्विकारने तता प्रिहित लाव रूपी विशम के प्रिर्णा को नकारने की क्षमता पाई जाती है इसलिए इसका जो श्रेह है फाइनली आत्मा को ग्ञान होता है कि बुद्धी में यह ग्रुद्धी और जनुरण दोफ जट आधमा को यह पता चल ढ़ना ही पज़क्ता था अबहाँ रोग सशंऽ कनदिक्डातमक स्थितियां अविवे कत्याशा आलस्यप्रमात्षी संग्रथ्वेश अविद्य अभिमान और भयात्मक मूल प्रवरितियां सभी क्लेशों का कारण है जिनका निराकरण विवेक व विज्ञान पून ज्यान का प्रयोग तथा अभ्यास से ही है तो विवेक तथा विज्ञान के प्रयोग का मतलब क्या हुआ इसका मतलब है कि जीवन के अमरत्तो पूर्व कहंशे स्विकार पाएं और उसका सक्षाप्सक्तेर प्लक्रणब वयवार के नियमों को लेके अब्यास होना और फल्रशक्रितिि वैसे ही व्यवहार जो ज्यान है जिसको मानमिता पुनातरन भी का है इसके भी प्रयोग और अभ्यास से ही इन सारे क्लेशों का दूर होना अभव है तो इसको यह दिदेखेंगे तो ऐसा लगता है कि यह लाइन तो काफी सरल है इसको लिखनी क्या शक्ता क्यों थी अनुबह दर्शन में क्योंकि अनव्यवार दर्शन पढ़नेंग से तो यह स्पष्ठी हो जाता है परंतु इसके लिए हैं ताकि हम यह न सोचे कि इन चीजों से दूर हटने के लिए जैसे अभाव रोख सशंकता इसे दूर कैसे हटा जाए एक तो यह कि यह नहीं है इनके अस्तित् दूसरा है होने के स्थिती में जैसे अभिवेक के जगह विवेक संग्रा के दगा संग्रा स्वेश के जगह स्नेय पर अविद्या के जगह विद्या पर अभिमान के जगह सरलता पर यह हम ध्यान देते हैं उसका मनंद करते हैं उसका अभ्यास करते हैं उसकी स्विकृति होत अपने आप ही दूर हो जाते हैं या बिले हो जाते हैं सतकर्म विकास अनुकुल में प्रवृत्ती है तो आपतों का उपदेश है इसी को फिर सतकर्म कह रहे हैं नियमत्रे अनुकरण अनुसरण भी सारे आपत पुरुष मतलब अभी तक जितने भी जीवन इस धर्ती पर आने क्लेश वा हर्ष कर्म परिपाकवशी हसित होता है तो यह भी दिखता है कि जो भी क्लेश है जो भी दिक्कत है जो भी दुख है तता हर्ष जो भी प्रसनता है यह कर्म के फल के रूप में ही हमको भास होता है मतलब कर्म करने से ही इसका पता चलता है कि एवल अंदर ही अंद स्या आभास होना पाया जाता है ब्रह्मानुभूति योग याधिकार पाना ही चित्वशुद्धी है यही चैतन्य कारेकराम है यह साफी एक इंट्रेस्टिंग लाइन ब्रह्मानुभूति योग याधिकार पाना ही चित्वशुद्धी है इसका मतलब है कि है और समाधन पुर्ण इच्छा होने के लिए नियाय चाहर कहना आवश्यक्षतIM है यहनिशना के अध्यन अभ्यास आवश्यक्षतिया तो इस क्रम से पूरी लूपिंग हमको तीपर करने नियोंग है तो देस्चे शुधि का मतलबी कि जिफल पूर्णत या के संकेत ग्रहन करने योग्य हो गया कौन से बुद्धी का जो बुद्धी आत्मा का संकेत ग्रहन करने योग्य हुआ है यही फिर चित्शुद्धी के रूप में समझ में आता है तो do कि टिस्पत परंपरा में भी चित्र शुद्धी की बात हुई है तो चित्र शुत होने से पिर ब्रहमान अभोति योग्या अधिकार बनता है तो अध्यन के क्रम में स्ıtzte को हम दिख सकते हैं या अध्यन के क्रम में से को हम करना सी सिती है वो कि यहां पर एक ध्यान आरी है कि चित्व शुद्धी वाले इसमें जब हम इंग्लीश को इंग्लीश में इसको पढ़ते हैं मैं ज्यादा तर जो भी अभी तर पढ़ा हूं इंग्लीश में ही पढ़ा हूं कि चित्व शुद्धी से कहते हैं कि प्योर फॉर्म हमको समझ में आती है वही चीछ जब पूरिश को भी अपना ग्यान होता है पुस्तव को में उसको भी फिर पॉंचिस्नस का है तो हिंदी क्यांता परन्तु हम यह इसको हमको यह क्लियर करना चाहिए कि यहां पर जब पूरे जीवन में है यह केवल उसके स्तर्भेद है मन से लेकर आत्मा तक तो यह एक द्यान देने का चित्व शुद्धी वाले इसमें क्यूंकि इसको लेकर परमपरागत आध्याओं में और कुस्तोकों में काफी सार लिखा गया है आगे आगे जबही मानव का आध्यांति ब्रहमानु भूति ही है चाहे आपको पता हो नहों आपकी आध्यांतिष्ट ब्रहमानु भूति ही है क्यूंकि परमत्रिप्ति और परमत्रिप्ति के पहले परम ज्यान के पहले सब कुछ जानना तथा परमत्रिप्ति के पहले कोई भी मानों रुखना नहीं चाहता है अते वेव मानों द्वारा मात्र उसी के अनुकूल, व्यवस्थाइव, विचार, विधी व्यवस्था, अध्यन, शिक्षा-प्रणाली विनिमे और उप्योग प्रणाली का प्रणयान एवं उन्नयान तथा पालन अनुसरन ही सर्व मंगल में करिकरम. है तो उस संबन्दी जो भी कर्वे करने इन सारे चीजों के लिए उसको सप्राणित करना मतलब उसको जीवितách में रखना उसको उन्त करना इसका पालन करना तथा अनुसरह करना ही सर्व मंगल में है तो मतलब है कि जैसे मान ली जी हम इसके योगन संस्किति जैसे यह जो अभी प्रस्चुतियां है यूट्यूब के माध्यम से मैंने बोल दिया मानवीजे तो हमने दर्शन की जो सूचना है उसके गती के लिए कुछ अपना योगदान दिया तो यह मानवीय संस्किति तो यह मध्याज दर्शन के गती के लिए मानवीय संस्किति को मध्याज दर्शन के माध्यम से रती प्रदान देने के लिए यह कारिकर्म है ऐसे मेरी स्विक्ति है परन्तु केवल इसका प्रणयन उन्यन करना करने मातर से काम पूरानी होता उसका पालन और अनुसरेंट भी करना पड़ेगा तो उसके योग्ये व्यव सब्सक्रादी जो यह मानवीता पून जो जीवन से संब्सक्राइब ग्यान आचरन वगरे की बात आती है तो यह पांच मिनिट बचा है घड़ी बता रहा है तो हम पांच मिनिट पुरा करके इसको रोपते हैं और कल बढ़ाएंगे कल आखरी दिन है तो हो सकता है क्यूंकि कि आज एक 20 मिनिट का ब्रेक हो गया विए टू मोर चाप्तर टोटल पांच चाप्तर थे तो हम देखते हैं कल क्या होता है वैसे यह आपको सुचना देने के लिए कहा गया था कि कल यह अनुभर दर्शन का आकरी करम है कि सुचना को मैं कल भी रिपीट करूंगा तो उसके कि समय कर दो ठाब कर दो दो बदào कि सुचना को में जो भीजा प्या कर दो हम झाला है ॉश्तर टारी कर दो कि ये लिए मुद्पान